मखालफिन जो हैं मुप्ति सायब के जितने भी लोग हैं मखालफीन वह लोग जूढ इतनी सिदद्स से बोल रहे हैं जैसे मोजी जूढ इतनी Jeanne से बोल रहे हैं मुप्ती मंममज इसमाइल साus को और देंगे मुप्तिशमाइल कासमी साब क्या इप श्राइब को देखना जाते हैं इंशालला मुप्तिश चुनकर आएंगे अच्छी अखसर्याइट से चुनकर आएंगे और अच्छाई की जीत होंगी और पुराई की हार होंगी तो साल में इतना काम हुआ है पाइतिस साल में उतना नहीं हुआ है अब एक मर्तबा फिर मुप क्योंकि कमेंट सेक्ष्षिन में जो मुहबबत हम लोगों को मिली ती वह आप भी कि मौपबत वापस हम लोगों को खिश लाई है फिर से बात करेंगे लोगों से उनके विचार जानने की कोशिश करेंगे सवस्या हैं और वो नाम जुनके दिमाग पर चपे हुए हैं जिसे वह आमदार की रूप में देखना चाहिए तो चलिए आईए बात करते हैं लोगों से और जानने कोशिश करते हैं अटरहन नंबर कोई भी नंबर वाट गई है और हम लोगो माजीद आजी साब ने जो यह यहां पर काम किया बहुत अच्छा काम किया है उसकी वजयत से हम लोगो तो देख लो आप यह काम देख लो पूरे शहर में ऐसा काम कहीं नहीं मिलेगा जैसा काम माजीद आजी साब ने किया और उसी की उनीकी मुहबबत में हम लोग मुलाना मुट्टी मुहम्मद इसमाईल साब को ओड देंगे अच्छा है और आप आप की लोग क्यों खू़र कर रहे हैं मुफ्ति समाईल सिबौल लगे ले लग ल Celtक की अष्जी को बचाना है आने वाली नसलों को भी हमको बचाना है और इस शेशर की तामीर और तरक्की के लिए आगे बर्ड़ना है। और वो लोग जो सामने कैसे बोल रहे हैं कि सामने बोले हैं कि तोड़ी है। अच्छा वो भी यहां कि नहीं नहीं है। वो दो पास सो रुपे लेगे कोई भी किसको भी कुछ भी बोल देगा। मुक्ति शाहे और पुराई का इलक्ष और 80% को अच्छाी की साहते है और 80% के साहते हैं CGI पूराइक तो एलक्स है और 80% मुक्ति साहब का मिसन मा जी द द अजू laughing जितने भी मजलिस के जुम्मेदार अभण वार है उनका मिसन अवाली नसलों को बचानाहा रही है करें लेकिन कम करें कि तरह कि जएक कुछ को रुखेंगे इन्शालला वो काम भी होंगे इस था नंबर अडरा है को नगर सिवक माजित आजी है एम आइम के और मुखालफीन जो है मुपति साहिब के जितने भी लोग है मुखालफीन वो लोग जूड इतनी सिद्दत से बोल रहे हैं जैसे मोधी जूड इतनी सिद्दत से बोल रहे हैं वैसे यहां पर भी मुखालफीन की लोगों को सच लग रहे हैं लेकिन सच्छाई यह है कि मुफ्ती साहीब जो हमारे आलीमे दीन है और एक अच्छे इंसान आएक अच्छी संक्सियत है हम उन्कोई हुआ है और अच्छाही की जीत हों गी और बुराई की हार होंगी वो जो ग्रो है ना वो लोग बोर रहे हैं कि वो मान रहे हैं कि मुफती साफ बड़े बढ़े आदमी अच्छे आदमी है तबीत खराब हो गई आप लोग जबरदस्ती खीच के ला रहे हैं उनको आराम के ज़रूरत है अरे और बीमारी आरामी जो है हर किसी के साथ लगी मुप्ति सहाइब के पास जो लोग है वो सब मुखलिसी में यह कोई भीकाव लोग नहीं और कोई पैसा उसा लेकर मुप्ति सहाइब के पास नहीं आते हैं मुक्ति साथ की सच्छी मौपत और हमदर्दी में लोग आते हैं हाना ऐसा नहीं किया हम पैसा लेकर जाएंगी यह चीज़ है यह फड़ा गए अच्छा आप लोग नहीं पूछ रहा हूं मैं जैसे अभी नशा मुक्त माले गाओं क्या एजेंडर लेकर कि मुक्ति सा मुक्त करना किया है जैसे अहाँ अभी मंँबाई में जहां पर भी नशा इंडी वाडर कारोबार उता था वहां पर मुंबाई में बड़ी वड़ी इंजियो थी जैसे हम भी गोमान ये वो जो भी तन्जीमे जो एंजियो लोग थे वो वहां पर रहे तो पचासों इंजियो ने मिलकर मेनत करा था जब कहीं जाकर आज मुम्रा उस चीज से निकला है नसे के उसमें दें यहां पर तो वैसा है नहीं तो हर किसी को मतलब है तो अ सब लोग भी लगे हुए है इसके खिलाब तैरीक चला रहे हैं इंशाल्ला आगे लक्सन के बाद और इसका जो भी रहेंगा तैरीक शला कि इसको अंजाम तक पहुचाएंगे इंसान को इंसानियत के तरीके से अच्छे डंग से अच्छा माहूल बने हम लोग यह चाहते हैं और हमारे जो अभी पतंग के जो मिंबर है उनके भी यही नजरिया है कि इंसान अच्छे डंग से अच्छे माहूल से अच्छे तरीके से जिंदगी का गुजर बसर करें खुपना रहे हैं तो हम लोग यह चाहिए है के दुनिया के अंदर अच्छा डंग से अच्छा तरीखे से लोगों की जिंदेगी का गुजर बसर हो और हम असंबली उट पार्लामेंट से यह चाहिए है कि हमारे लिए वो तमाम सहुलिय आ कड़े करें कि हम लोगों के बच्च साहब को आना चाहिए क्योंकि हम लोगों कर रहबर वही है मुक्ति समयल कास्मी साथ क्यों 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 हमारे वास्ते पास साल में क्या करेंगे तो ऐसा कौन है जो आपके साथ कड़ा रहते हैं देखो मेरा बुलना तो यह है क्यार जैसे अभी मुक्ति समयल राप जिनकी तव्यत करा वे वो क्या वज़े से तो मेरे को नहीं बता और आसिप साहिब तो यह तो लगे हुए जैसे मतलब के मुझे होट चीए उनको इतना यह तो मेरा बुलना यह है क्यार दूनों में से कोई भी बाउटी आए जनता को यह समगना चीए क्यार वो पाज़े हमारे लिए क्या तो यह आप मजलिस का अपने बैज लगा हुआ है आप यह बोल रहे हैं पास साल में मुफ्तिस आप नहीं किया है लो मुझे है गडर का रोल का तो ये काम किसका है मतलब जैसे इतना फंड आता है कि यार ये सालक के लिए फंड आता है गडर के लिए रोल के लिए आता है तो फंड जाता का है अब एक मर्दबा फिर मुप्तिस आपको देना है संविदान है सबकों अबने लिए इनका इता है इनका इता एक अलग विचार है बिल्कुल यह कुछ संतुष्ट नहीं होंगे आपको अपस अपनी है तो होता है जो जो मुखनी रहेंगा आज ने तो समझ में आए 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 रहें और जो जूता है और सच होता है अच्छाई अच्छा होती है और बुराई बुराई होती है आने वाले result में समझ में आए अच्छाए क्या है और बुराई क्या है अच्छा नहीं मैं सिंपल सा एक सवाल है मेरा कि जैसे अभी आप बोल रहें कि इनको नहीं पता कि क्या काम हुआ है तो तो नहीं बिल्कुल मैं बता रहा हूं कि ऐसे कई सारे लोगों को जब मैं भी बात करता हैं, तो उन लोगों को नहीं पता है कि मुद्ती साब ने कहा काम किये, तो ऐसा क्यू कि сигoca काम की साब्हगा की है, और इनकी जो ओड है वो सब चुपी हुई है जब रिजर्ट आएंगा जब देख लेंगे अच्छा वोड चुपा हुआ है लोग डरे हुए है तुम दारा करो मेडिया मतलब फिर इससे पहले जो हुआ तो वो क्या है आपको तो खबर होगी ना क्या हुआ किस फैमिली के होगा जानता है तो इसको कलब बोलते हैं तो एक भी कोई मतलब सामने आने तयार नहीं आप पेटी देखेंगे टो उस पर रिजर्ट मिल जाएंगा आपको हमारी मुप्तिज मुप्तिसाब कर चाहने वाले कितने हैं मगर डरे हुए हैं सेहमे हुए हैं इनका तरीका कार यही है पैसे से मानते है तो ठीक है ने तो डरा के मनुआ इनका तरीका कार यही है आप पूरा देख लो इस्टरी देख लो जो चुपी हुए चीज नहीं है इसलिए के आज शहर में विकास का काम उन्हों नहीं किया है अगर आपको देखना है आप मेडिया ले है मुखालफिन को जाने दो तो कुछ भी बोलेंगे लेकिन अगर आप मेडिया ले है तो आप मेरे साथ चलिए मैं आपको पूरा काम बताता हूँ आप देखेंगे आपके क्यामरे से सुट करेंगे तो मुखालफीन को आप बता पाएंगे आज वो लोग जो बोल रहे है वो तुम सुन ले रहे लेकिन आपकी आखों से जो देखा हुआ रहेगा तो वो तो जुटला नहीं सकते आप चल के देख लो अब्दुल्ला नगर है हमारे एरिये में अब्दुल्ला नगर है उसके अंदर पूरी रोड गडर का काम इनों ने करके दिया उसके आगे थोड़ा दी जाएंगे असन पुरे है असन पुरे का पूरा काम इनों ने करके दिया उसके आगे तुम चले जो पौर वाड़ी जो के मुखालफीन के कार्बुरेटर थे वहाँ पर वहाँ पर मौलाना की एक भी सीट नहीं थी मुप्ती साहिब की एक भी सीट नहीं थी उस एरिये में वहाँ के लोग हर मिंबर के पास गए हर मेहर के पास गए हर एक के पास गए किसी ने काम नहीं किया मुप्ती साहिब वहाँ पर गए कमिस्नर को लेकर वहाँ दवरा करें लोग का कहना इसा था कि यहाँ पर रोड़ गडर नहीं बन सकती उसकी वज़े ये बता है वो लोगों ने कि यहाँ पर पानी की निकासी नहीं है लेकिन काम करने अलगर जो होता है तो उसको उपर देगाइब से मदद होती है मुद्ती साहिब वहाँ पर गए उनको पानी की निकासी भी करके दिये आठ नो गली जो के 25 साल थे लोग खस्ता हाली में थे वहाँ पर उन्होंने रोड गटर पानी की सुहिदा करके दिये तो यह सम्मुद्ती साहिब का काम नहीं है तो क्या है अभी जैसे आपने बतािया ना कि ये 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 काम हुए है ऐसे मैं बोल रहाँ कि जैसे अभी ये बाई थे इनका इनका भी अपक्री एक अपना खयाल है इनको जीसे बोरे हैं कि हम काम नहीं हुआ है तो ऐसे कई सारे लोगों को नहीं पता है ज़से मैं जहता हूं पन्तरा साल पहले आ गई ती ती हमने लेकर आगई are मैं यह पूछना जाता है मैं खुद भी जब यहां पहुंचता हूं तो मुझे और अरंगाबाद से मनमार मनमार से भी ट्रेन बगर बगर पगड़ी थे था अज तक रेल्वे लेकर आगए आज तक रेल्वे की पुनियाद भी नहीं है तो यह नहीं की उसकी भी होती है और य नहीं के साथ रहनों ले नहीं हैं और मुझालिब जो है नशे को बढ़ावा देखने नशे के खिलाफ यह आवाद अटाजाए और जो सामदे रहते हैं शेक आधिभ भाई ओन नशे के सर्परस्ती करते हैं तो आपके कोई दोस्त वगरा ऐसे हैं जो नशे के वज़े से बर बात करता है और हम लोग उसके खिलाफ है वो नहीं होना चीह सहर केंदर वो फेयसा सहर में नहीं होना चीह अचाँ अब आपको लगता है कि उनकी तब्याद इतनी जीज़ादा खराब है तो वह सही से पाएंगे तावब आपके बायने कर पाएंगे लोग तो बैटे हुई है तो ये आप देख सकते हैं कि अभी सियासी माहूल जो है माले गाओं का वो बहुत ही ज्यादा सरकर्म है अलग अलग विचार है अभी कई सारे लोगों के अलग अलग ख्यालात हैं उन ख्यालात का अगर मिचोड निकाला जाए तो यहां पर लोग बोल रहे हैं कि लड़ाई अ बुराई की है कुल मिला करके अभी आप देख सकते हैं कि आसिफ शेग और मुफ्ती स्माइल यह दो नाम काफी ज्यादा चर्चा में हैं और इन्हीं दोनों में लोगों का कहना है कि अभी मुकाबला होने जा रहा है और उसमें भी वत और खास जो एक मुद्दा है वो जो सब्सक्राइब कर लिए अब तक तो पुराने एपिसोड नहीं देख लिए और ऐसी ख़बरों के लिए बने रहे हैं हमारे चैनल के साथ